So hello friends, this Swadhin and welcome to our channel H D global biotech. So दोस्तों, ये डिजॉल्व ऑक्सीजन के ऊपर दूसरा वीडियो है, ठीक है। तो जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हो, मेक श्योर करो आप पहला वाला पार्ट देखो, फिर उसके बाद ही ये देखो, तो ही आप कनेक्ट कर पाओगे, नहीं तो फिर ये बहुत नॉन साइंटिफिक आपको ज़्यादा लगेगा, ठीक है, क्योंकि साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन हमने पार्ट वन पे डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो जनरली ये बिगिनर्स के लिए है ये जो पार्ट टू है। तो जनरली लोग कंफ्यूज रहता है कि भाई मुझे अपना प्रोजेक्ट किस हिसाब से बनाना है, कितना टैंक लेना है, आ, कितने वाटर कैपेसिटी रहेगा, कौन से पंप लेना है। क्योंकि जनरली मैं प्रेफर करता हूँ कि अगर आप Biofloc टैंक, तारपुलिन टैंक बना रहे हो, ठीक है, तो आप बीस से, से बीस से तीस हज़ार लीटर का बनाओ, दस हज़ार लीटर आप अवॉइड ही करो, ठीक है। और, और आप जो भी कैपेसिटी वाला पंप लेते हो, आप पकड़ के चलो, आप सौ से लेके 150 एलपीएम वाला ही आप लो। आप कंसीडर करो कि दस हज़ार लीटर कैपेसिटी में मैं सौ से लेके डेढ़ सौ एल पी एम एरिएशन दूंगा, तो उसके हिसाब से मेरा कितना वाटर कैपेसिटी है उसके हिसाब से एक कैलकुलेट कर लो। रफली दस हज़ार लीटर के लिए सौ से लेके डेढ़ सौ एल पी एम, सौ आप इनिशियल लेवल पर दो, जब मछली बच्चा छोटा छोटा रहेगा, जब मछली बायोमास बढ़ जाएगा तब आप डेढ़ सौ एल पी एम के आसपास रखना। तो अगर आपके प्रोसेस, आपके प्रोजेक्ट छोटा है और आपके इलेक्ट्रिसिटी का रिक्वायरमेंट कम है, तो आप डायफ्राम पंप यूज़ करो, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पंप आप यूज़ मत करो, ठीक है। और दूसरी बात है, इसमें आपको इलेक्ट्रिक कंजप्शन बहुत कम होगा। ये अस्सी, नब्बे, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ इतना वोल्ट पे ये चल जाता है, ठीक है, बेस्ड ऑन कितने कैपेसिटी हो। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मेरे हिसाब से नहीं यूज़ करो, जिसको करना है वो करो। This is this is only my suggestion, आपको फॉलो करना है या नहीं करना है ये अप टू you, ठीक है। तीसरा है जिनका प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है, ठीक है, आप, आप पकड़ के चलो कि उसके पास है पाँच टैंक, छः टैंक, सात टैंक, आठ टैंक, नौ टैंक, दस, दस टैंक, ठीक है, या पंद्रह बीस, तो उनके लिए मैं स्पेशली बोलूँगा कि आप रिंग ब्लोअर पे चले जाओ, ठीक है, रिंग ब्लोअर पे चले जाओ, ठीक है। रिंग ब्लोअर के स्टार्टिंग ही होता है जीरो पॉइंट फाइव एच पी पे, वो कुछ काम का नहीं है। मिनिमम रिंग ब्लोअर आपका एक से लेके डेढ़ एच पी जो होता है वो थोड़ा काम का होता है। तो रिंग ब्लोअर एक डेढ़ एच पी, दो एच पी, तीन एच पी का आसपास, ये चार एच पी का प्रोजेक्ट तक का बहुत अच्छा सर्विस देता है। और जो रिंग ब्लोअर के साथ जो कॉम्बिनेशन आता है, ये कभी भी एयर ऑक्सी ही लेना है, एयर ऑक्सी ही आता है, इसके साथ स्टोन वाला नहीं आता है। और डायफ्राम वाले के साथ कभी भी स्टोन ही आता है, क्योंकि वो इनिशियल लेवल का प्रोजेक्ट होता है जो कमर्शियल कभी सक्सेस नहीं है। और रिंग ब्लोअर क्या होता है, कमर्शियल सक्सेस है। रूट ब्लोअर का क्या होता है कि ये बहुत बड़ा जो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ या या लाख लाख लीटर जो होता है बड़े बड़े आर्टिफिशियल Biofloc टैंक, उनके लिए ये रूट ब्लोअर यूज़ किया जाता है। तो स्पेशली मैं ये बोलूँगा अगर आपके प्रोजेक्ट बहुत कमर्शियल लेवल पे जा रहा है, हाई लेवल पे जा रहा है, तो आप कोई भी कमर्शियल लोग जो है जो एरिएशन पे डील करता है, आके आपके फिटमेंट सेटिंग सब करता है, उनसे कनेक्ट करो। खुद जाके इस इस प्रॉब्लम पे मत फंसो, आप उनसे कोटेशन लो, आप उनको बताओ कि आपकी इंस्ट्रूमेंट कॉस्ट कितना है, आपके एक्सेसरी कॉस्ट कितना है, ठीक है, और आप ऐसे मैन पावर के लिए कितना कॉस्ट देंगे। अगर आपको लगेगा कि भाई मैन पावर का कॉस्ट बहुत ही कम है तो आप उसको हायर कर सकते हो। अगर आप बोलते हैं कि भाई मेरा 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 पाँच टक्का है, मेरा मैन पावर कॉस्ट है पाँच टक्का है, मेरा इंस्ट्रूमेंट कॉस्ट, तो फिर उसको आप हटा दो। अगर आप बोलते हैं कि भाई मेरा नाइन्टी परसेंट है इंस्ट्रूमेंट कॉस्ट, सिर्फ मैं टेन परसेंट ही मैन पावर के लिए ले रहा हूँ, तो इस टाइप का अगर डील आपको मिलेगा तो आप ले सकते हो। आप एयर ऑक्सी वाले से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो कि ये लोग मार्केट पे प्रोफेशनल है, तो ये लोग आपके लिए अच्छे डिस्काउंटेड प्राइसेस में काम कर सकते हैं। या आपके पास कोई दूसरा वेंडर है, आप उससे भी बात कर सकते हो जो आपके एरिएशन पे डील करता है। तो मामूली प्रोजेक्ट के लिए आपके जाएगा डायफ्राम पंप, थोड़ा मिड लेवल कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए जाएगा आपके रिंग ब्लोअर, और मैक्सिमम बड़े प्रोजेक्ट के लिए जाएगा आपका रूट ब्लोअर। तो मार्केट में अभी जो ब्रांडेड जो भी पंप मिलता है ये सारे <laughs> मेड इन चाइना है, बट मैं मैं बोलूँगा कि चाइना चाइनीज़ प्रोडक्ट आप मत लो, बट अभी अपने पास ऑप्शन नहीं है तो आपको एल पी हंड्रेड मिल जाता है, हेली हैप one twenty, H G B two eighty, ये तीन पंप टेस्टेड है, सबसे ज़्यादा लोग इस पे यूज़ कर चुके हैं, तो आप इसके बारे में सोच सकते हो, ठीक है। तो रिंग ब्लोअर आपका इंडियन या आपके चाइना में बहुत मिल रहा है, या आपका विश है आपको क्या करना है तो आप देखो। और इन शॉर्ट आपके डायफ्राम के साथ आपका स्टोन ऐड होगा, रिंग ब्लोअर रूट ब्लोअर के साथ आपका एयर ऑक्सी ऐड होगा दोस्तों। सो, दोस्तों जो सेकंड जो आ, आ, आपके क्वेश्चन है एक एयर ऑक्सी के बारे में, ठीक है, तो मैं एक रफली आपको बता रहा हूँ। ये जो डेटा मैंने लिया, मैंने एयर ऑक्सी के वेबसाइट से लिया मैंने, ठीक है, क्योंकि ये ऑथेंटिक है और वो लोग इस प्रोसेस पे काम कर रहे हैं, ठीक है, तो they know better than us. तो ऑन एन एवरेज अगर आप देखते हो, जो भी वन एच पी का जो भी आप ब्लोअर लेते हो उस पर आप मैक्सिमम 25 मीटर जो एयर ऑक्सी ट्यूब है उसको आप यूज़ कर सकते हो। 25 मीटर ट्यूब को आप 25 टुकड़ा कर लो, 10 टुकड़ा करो, 20 टुकड़ा करो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, लेकिन 25 मीटर से ज़्यादा एयर ऑक्सी ट्यूब आप यूज़ मत करो। और अगर आप प्रोडक्शन के हिसाब से आप कैलकुलेट कर रहे हो, अगर आप एक में थंब रूल एक बोल रहा हूँ, एक रफली जो भी श्रीम कल्चर के लिए आप कर रहे हो ना, अगर आपको एक टन बायोमास लेना है श्रीम का तो उसका उसको आपको एच वन एच पी चाहिए, ठीक है, एक टन बायोमास के लिए। सेम वन एच पी पे आप तीन टन नॉर्मल fish आप ले सकते हो, ठीक है, तो एक टन आप ले सकते हो श्रीम और तीन टन आप ले सकते हो नॉर्मल वाला मछली जो हम लोग करते हैं एक एच पी पे, ठीक है दोस्तों।
सो, दोस्तों आपके एजुकेशन पर्पस में जो लोग वेनामी कल्चर के लिए सोच रहे हैं, उनको पता है कि आपको आपके पास कितना एरिया है, आपको कितना बायोमास चाहिए, आपको कौन से रिकमेंडेड ब्लोअर चाहिए, ठीक है, कौन से किस टाइप के पाइप चाहिए, कितना एयर ऑक्सी ट्यूब चाहिए, आप इसको देख के आप थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हो और आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। ये भी एक वेरीफाइड साइट से लिया है जो प्रोफेशनली एरिएशन पे डील करते हैं, तो आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा ये चार्ट देख के। दोस्तों ये आपके प्रॉन के लिए है, ठीक है, लेकिन अगर आप फ्रेश वाटर कर रहे हो तो ये चार्ट आपको मैच नहीं करेगा, क्योंकि नॉर्मल मछली से तीन गुना ज़्यादा ऑक्सीजन आपको लगता है श्रिम्प के लिए। ये आपको बहुत सारे लोगों को पता भी है। जनरली एक जो सैंपल पॉन्ड जो होता है, ठीक है, स्पेशली अगर आप फ्रेश वाटर करते हो या श्रिम्प करते हो विथ एयर ऑक्सी, तो उसका एक टिपिकल लेआउट कैसे रहना चाहिए। अगर आप सपोज आप कंसीडर करो ये एक ब्लोअर है, ठीक है, ब्लोअर के साथ आपका जो मदर पाइप है वो अगर वो कनेक्टेड है, ठीक है, तो जनरली आपको जो बताया जाता है, ठीक है, तो ये जो है ना, ये आपके एक हेक्टेयर पॉन्ड के लिए बताया गया था, ठीक है। <clears throat> जो पॉन्ड का जो साइज था ये 120 मीटर इंटू 80 मीटर, ये एक टिपिकल एग्जांपल लेके बताया गया था। तो इसके लिए उन लोगों ने कितना ब्लोअर यूज़ किया था, 5 एच पी, ठीक है, और, और उसमें चार पैडल एरिएटर उन्होंने यूज़ किया था, जो एच वन एच पी का जो चार पैडल एरिएटर है, आप इसको बीच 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 में डाल सकते हो, या इधर दो कॉर्नर पे, इधर दो कॉर्नर पे, या दो कॉर्नर इधर पे, दो कॉर्नर इधर पे, तो फिर ये पानी कभी भी रोटेट होगा, ठीक है। ये सिर्फ दो से तीन घंटा डेली आपको रखना है जब आपको स्लज एक्यूमुलेट करना होता है, ठीक है। और आपका एयर ऑक्सी ट्यूब है, ठीक है, 200 मीटर का था, 40 ग्रिड, 5-5 मीटर का एक, ये आप 6 कंपार्टमेंट दो या 8 कंपार्टमेंट या 10 कंपार्टमेंट दो, और मिडिल वाला आपका होता है फीडिंग लाइन, जो आपको मछली के खाना वगैरह वो आप देते हो। ये आप, आप टिपिकल जो भी पॉन्ड होता है, जो साइंटिफिकली एनहेंस पॉन्ड होता है विथ एयर ऑक्सी या एरिएशन देखे, तो इस टाइप का एक आ, देखने में होता है। तो अगर आप छोटा मोटा एक लाख लीटर दो लाख लीटर का बना सकते हो तो आप इस मॉडल को फॉलो कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि दस हज़ार लीटर बीस हज़ार litre biofloc it's no more, मेरे लिए बहुत रेस्पेक्टफुल वो नहीं है। आप जितना बड़ा होगा आपके प्रोजेक्ट उतना आपको बायोमास ज़्यादा मिलेगा, उतना आपका प्रोडक्शन ज़्यादा मिलेगा, उतना मछली को डिजीज कम होगा, बहुत सारे फ़ायदा है उसमें आपको, ठीक है। कमर्शियल आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा बल्क प्रोडक्शन के कारण।
तो जो दोस्तों जो एयर ऑक्सी का जो ट्यूब होता है ना, उसको आप डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर में बना सकते हो। आप डायग्राम पे देख सकते हो, अगर आप देख सकते हो इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाते हो <clears throat> और नीचे आपको पैर देते हो, अगर आप पॉन्ड से थोड़ा ऊपर भी रखते हो और थोड़ा पत्थर पत्थर से बांध के रखते हो ठीक से, तो भी ये काम करेगा, पॉन्ड पे भी काम करेगा आपको एरिएशन देने के लिए, स्पेशली रात को। Biofloc टैंक पे अगर आप स्पाइडर ट्यूब अगर आप यूज़ करते हो या जो बॉटम में थोड़ा कनेक्ट रहेगा तो ये सब काम करता है, कर सकता है। तो आपको डिफरेंट स्ट्रक्चर आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से आप कुछ भी स्ट्रक्चर बनाओ, आप उसको आपके वाटर बॉडी में आप उसको अटैच कर सकते हो। सो, दोस्तों एयर ऑक्सी का एक प्रॉब्लम होता है जो मुझे पता चला है, ठीक है, <clears throat> क्योंकि कभी-कभी आपको उसको क्लीन करना पड़ता है। तो और आपको जनरली कभी पता चलेगा कि उसको क्लीन करना है जब आपको देखेगा कि भाई उसका जो प्रेशर गेज है, आपको उनका जो एयर जो प्रेशर गेज होता है एक मीटर, वो आपका कम हो जाएगा। पहले अगर आपका 1.0 पीएसआई होता है तो उसको आपको दिखेगा कि 0.6 0.5 कम हो रहा है, तभी आपको पता चलेगा कि भाई मुझे ज़्यादा प्रेशर देना पड़ रहा है एयर, बट वो बाहर नहीं आ पा रहा है, ठीक है। और दूसरे है कि आपको जो बबल होता है वो बबल थोड़ा कम होना चालू होता है। तो ये इस कंडीशन में आपको उसको क्लीन करना पड़ता है। कैसे क्लीन करना है इसको मेथड पे मैंने बोल के रखा है। पहले तो आप सैंड पेपर से यूज़ कर सकते हो, एक दूसरे टाइप के एक, एक, एक ब्रश होता है <coughs> उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, आ, लेकिन ये जहाँ से आप खरीदोगे वही आपको दे देंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद कुछ केमिकल ट्रीटमेंट है, इसके बाद कुछ केमिकल ट्रीटमेंट है, आप देख सकते हो, ठीक है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, उसके ऊपर ब्लीचिंग पाउडर से क्लीन होता है, <coughs> उसके ऊपर हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड से भी क्लीन होता है। मैं इनको आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि ये जहाँ से आप ले रहे हो अगर वही आपको रिकमेंड करे तो अच्छा है, बट ये सब चीज़ से यूज़ होता है। बहुत सारे मेथड मैंने लिख के रखा है, आप थोड़ा इसको पॉज करके पढ़ लो तो आपको <clears throat> पता चल जाएगा इसको क्लीन करना है। बट क्लीन करने के बाद आपको इस टाइप का दिख, दिख जाएगा। जनरली एक कल्चर में एक बार क्लीनिंग चाहिए होता है, साल में तो एक बार आप क्लीन करते हो तो बेटर रहता है। तो आ, सो दोस्तों जो लास्ट वाला जो आ, जो स्लाइड है ये कुछ मैंने जब मैंने डिजॉल्व ऑक्सीजन से मैं बात कर रहा हूँ तो कुछ एयर ब्रीदिंग ऑर्गन के बारे में है, कौन से मछली का कौन सा एयर ब्रीदिंग ऑर्गन है और उनके कॉमन नेम क्या है। इसमें कुछ इंडियन है, मैक्सिमम बाहर वाला है, just is for your learning purpose, ये आपका बहुत ज़्यादा ये नहीं देगा। <clears throat> But only thing is that कि डिजॉल्व ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट अगर आपको पता नहीं है, जस्ट आपने टैंक छोड़ दिया और आपने एरिएशन लगा दिया तो आपका कल्चर कभी भी अच्छा नहीं होगा और आपको लॉस पे लॉस देखने को मिलेगा। और सेकंड है कि आ, मेरा प्रोबायोटिक लॉन्च हो रहा है, ठीक है, मेरा प्रोबायोटिक बन चुका है।
एक्वा नैनो, ठीक है। तो इसमें इसमें क्या है, क्या खासियत है, मैं <clears throat> नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बट ये दो तीन दिन में या एक हफ्ते में मैं आ, सेल करना चालू करूंगा, क्योंकि मैंने एज ऑफ now सिर्फ मैंने 400 पैकेट ही बना पाया हूँ, जस्ट 400 पैकेट। उसमें ऑलमोस्ट 100 पैकेट का बुकिंग हो चुका है, ठीक है। कुछ 40 पैकेट कलकत्ता जाएगा और क्लोज टू 60 पैकेट आपका एमपी जाएगा, ठीक है। बाकी का 300 पैकेट है जो मैं फ़िलहाल जी पे या नेट बैंकिंग के थ्रू से बुकिंग चालू करूंगा, ठीक है। और बाद में अमेजन के साथ टाई अप चल रहा है, जीएसटी वगैरह फाइल किया मैंने, अगर कुछ हो जाता है तो अमेजन में भी आएगा। तो ये एक है अपकमिंग थिंग्स। दूसरा है आपका अपना इंग्लिश बैच जो नेक्स्ट ट्रेनिंग है ये स्केड्यूल्ड होगा, आ, लेकिन ड्यू टू कोविड सिचुएशंस कहाँ होगा कैसे होगा इस पर बात चल रहा है। आ, ये चीज़ पे हम देख रहे हैं क्या है। तीसरी बात है कि अगर आप लोगों को लग रहा है कि कोई भी स्पेशली जिनको साइंटिफिकली Biofloc कल्चर करना है उनको अगर ऐसे कंसल्टेंट हायर करना है तो they can contact me directly, क्योंकि मैं छोटा प्रोजेक्ट अभी लेना बंद कर चुका हूँ। स्पेशली मैं बड़ा प्रोजेक्ट ले रहा हूँ जहाँ पे 40-50 टैंक है स्टार्टिंग, उस टाइप के प्रोजेक्ट पे मैं इन्वॉल्व हूँ। 3-4 प्रोजेक्ट ऑलरेडी है मेरे पास, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that अगर आपको कोई टेक्निकल दिक्कत है कहीं पे, आपको साइंटिफिक नॉलेज चाहिए तो आप मुझे Whats-app कर सकते हो, आपको स्क्रीन में नंबर दिख जाएगा Whats-app, ठीक है। और बाकी चीज़ नेक्स्ट टू नेक्स्ट मेरा वीडियो आएगा, ऑल दो मेरा रेगुलर वीडियो नहीं आता है, but I will try to give you more videos on and off. So thank you so much for watching this and God bless.